सभी को मेरा नमस्कार। Let's talk let's learn में आपका फिर से स्वागत है। आज दिनांक 14 अक्टूबर को सीबीएसई ने एक सर्कुलर रिलीज़ किया है, जिसमें कुछ बातें 5 जुलाई के सर्कुलर से मिलती जुलती हैं, कुछ बातें रिपीट की गई हैं और कुछ बातें नहीं हैं। तो जिन बातों को हम ऑलरेडी जानते हैं वे हैं कि टर्म वन के एग्ज़ाम्स नवंबर दिसंबर 2021 में कंडक्ट होंगे। पूरी तरह से ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होगा, एमसीक्यूज़ होंगे, एजर्शन रीजन टाइप क्वेश्चंस होंगे और केस स्टडीज़ बेस्ड होंगे और ड्यूरेशन रहेगा 90 minutes, that is one and a half hour. और इसी के साथ टर्म टू के एग्ज़ाम्स मार्च और अप्रैल के मंथ में 2022 में कंडक्ट होंगे नेक्स्ट ईयर। वो सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव, ये डिपेंड करेगा कि कोविड की सिचुएशन कंट्री में कैसी रहती है। और सबसे पहले माइनर सब्जेक्ट्स कंडक्ट किए जाएंगे, माइनर सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम्स, और फिर बाद में मेजर सब्जेक्ट्स के किए जाएंगे। और Datesheet रिलीज़ होगी एटीन्थ अक्टूबर को, यानी कि यही आने वाले मंडे को। सारे एग्ज़ाम्स ऑफलाइन मोड में होंगे, यानी कि स्कूल्स में होंगे, आपको जा करके एग्ज़ाम देना होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम का प्रोविज़न नहीं है। अब सीबीएसई जो है वो 114 सब्जेक्ट्स ऑफ़र करता है ट्वेल्थ क्लास में और 75 सब्जेक्ट्स ऑफ़र करता है टेंथ में। इसमें से कुछ मेजर सब्जेक्ट्स हैं और कुछ माइनर सब्जेक्ट्स हैं। अब ये मेजर और माइनर क्या होते हैं ये हम वीडियो में अभी आगे जानेंगे। अगर इन सारे एग्ज़ाम्स को टोटल 189 सब्जेक्ट्स के अगर पेपर कंडक्ट करने लगें तो 40 टू 45 डेज़ कम से कम लगेंगे। तो बच्चों का लर्निंग लॉस ना हो इसलिए सीबीएसई ने मेजर और माइनर सब्जेक्ट्स में इनको डिवाइड किया है। मेजर सब्जेक्ट्स वो होते हैं जो ऑलमोस्ट सभी एफिलिएटेड स्कूल जो सीबीएसई से एफिलिएटेड हैं वो ऑफ़र करते हैं और इनके एग्ज़ाम्स सेपरेट डेट्स पर, अलग-अलग डेट्स पर कंडक्ट किए जाएंगे बिकॉज ये एग्ज़ाम्स ऑप्शनल नहीं होते ये सब्जेक्ट्स, और ये सभी बच्चे इनमें अपीयर होते हैं। दूसरे जो माइनर सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए सीबीएसई डिफरेंट ग्रुप्स बना देगा स्कूल्स के जो इन सब्जेक्ट्स को ऑफ़र करेंगे, सो that कि एक से ज़्यादा सब्जेक्ट का पेपर एक ही दिन पर कंडक्ट किया जा सके उन स्कूल्स में। वो ऑप्शनल होंगे तो उनमें से अगर आप एक ग्रुप का पेपर कोई बच्चा ऑप्ट करता है तो दूसरे वाले जो उस, उसी ग्रुप के और सब्जेक्ट्स हैं वो बाकी बच्चे दे पाएंगे। अब यहाँ पर ये पूरी लिस्ट दी हुई है कि टेंथ के मेजर सब्जेक्ट्स कौन से हैं। ये आपके सामने नौ सब्जेक्ट्स की लिस्ट है जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं, इसमें से बच्चे ज़्यादातर पांच सब्जेक्ट्स जो हैं ये चूज़ करते हैं। और ट्वेल्थ के ये मेजर सब्जेक्ट्स यहाँ पर दिए गए हैं, ये नाइनटीन हैं। टेंथ के माइनर सब्जेक्ट्स की लिस्ट काफ़ी बड़ी है, इनमें से इन्हीं के ग्रुप्स बना दिए जाएंगे और ये ऑप्शनल होते हैं। ऐसे ही अब हम मूव करेंगे ट्वेल्थ के माइनर सब्जेक्ट्स की ओर, और ये सभी स्कूल्स ऑफ़र नहीं करते हैं, सेलेक्टेड स्कूल्स ही होंगे जहां इनमें से कोई कोई सब्जेक्ट ऑफ़र किया जाएगा।
ये भी एक बहुत लंबी लिस्ट है और ये बात पहले ही बताई जा चुकी है कि Datesheet एटीन्थ अक्टूबर यानी कि मंडे को अनाउंस होगी। Duration 90 minutes, one and half hour का रहेगा। और जैसा कि यूजुअली CBSE का एग्ज़ाम आप देखते हैं कि साढ़े दस बजे शुरू हो जाया करता था, लेकिन अब ये साढ़े ग्यारह बजे होगा क्योंकि पहले तीन घंटे का एग्ज़ाम होता था, बल्कि साढ़े तीन घंटे, क्योंकि आधा घंटा पहले ही हमें आंसर शीट्स मिल जाती थी, फिफ्टीन मिनट्स पहले हमें रीडिंग टाइम के लिए क्वेश्चन पेपर दे दिया जाता था। बट अब क्योंकि सिर्फ डेढ़ घंटे का पेपर है, नाइन्टी मिनट्स का है, तो थोड़ा let start करने का प्लान किया है CBSE ने। और रीडिंग टाइम ट्वेंटी मिनट्स रहेगा इंस्टेड ऑफ फिफ्टीन मिनट्स, ये रीडिंग टाइम को बढ़ा दिया गया है। साथ ही बाकी जो C W S N students हैं, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, उनके लिए जो सारी एग्जाम्पशन और फैसिलिटीज़ हैं वही सेम कंटिन्यू रहेंगी। एंड अब रिजल्ट कैसे डिक्लेयर होगा कि जो टर्म वन के एग्ज़ाम्स हैं उनके लिए रिजल्ट मार्क्स के स्कोर की फॉर्म में डिक्लेयर किया जाएगा। किसी भी स्टूडेंट को पास, कंपार्टमेंट, एसेंशियल रिपीट इस तरह की कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा आफ्टर टर्म वन एग्ज़ाम्स, क्योंकि ये अभी पार्ट्स में हो रहे हैं। एक पार्ट आप एग्ज़ाम्स का दे रहे हैं, फाइनल रिजल्ट जो टेंथ और ट्वेल्थ का बनेगा या डिक्लेयर होगा वो टर्म टू एग्ज़ाम्स के बाद होगा, यानी कि नेक्स्ट ईयर मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम्स होंगे और वही जून जुलाई तक रिजल्ट अनाउंस होगा, तो कंसोलिडेटेड रिजल्ट ही बच्चों के पास जाएगा। टर्म वन का अलग से रिजल्ट इस तरह की कैटेगरीज में नहीं होगा। बस जैसे यूजुअली फर्स्ट टर्म के हमें मार्क्स पता चल जाते हैं, वैसे ही इस बार बोर्ड में भी ऐसा ही होगा। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल, इंटरनल असेसमेंट और प्रोजेक्ट की। ये कंपाइल किए जाएंगे, स्कूल्स में ही कंडक्ट होंगे जब फर्स्ट टर्म के एग्ज़ाम्स ओवर होने से पहले। किसी में इंटरनल असेसमेंट है, ज़्यादातर टेंथ क्लास के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उन सब में ट्वेंटी मार्क्स का, out of hundred twenty marks का इंटरनल असेसमेंट रहता है। लेकिन क्योंकि सिलेबस की वेटेज फिफ्टी परसेंट है, आधी है, तो यहाँ पर भी ट्वेंटी में से टेन टेन मार्क्स जो हैं वो दोनों टर्म्स को अलॉट किए गए हैं, फर्स्ट टर्म को टेन और सेकेंड टर्म को टेन। तो टेन मार्क्स के लिए डिफरेंट एक्टिविटीज़, प्रोजेक्ट जिस भी तरह का उन सब्जेक्ट्स के लिए ऑलरेडी डेजिग्नेटेड हैं वो कंडक्ट स्कूल में करवा लिए जाएंगे फर्स्ट टर्म बोर्ड एग्जाम से पहले। अगर प्रैक्टिकल हैं तो वो प्रैक्टिकल्स भी पहले ही कंडक्ट हो जाएंगे और इससे रिलेटेड सर्कुलर पहले ही आ चुका है और उससे रिलेटेड वीडियो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं जिसमें इंटरनल असेसमेंट, प्रैक्टिकल्स और ये क्या स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन रहेगा, ये सारी बात डिटेल में समझाई गई है। तो अगर किसी सब्जेक्ट की वेटेज, जिसमें कि प्रैक्टिकल्स की वेटेज थर्टी मार्क्स है, तो फिफ्टीन फिफ्टीन में डिवाइड हो जाएगा। फिफ्टीन मार्क्स के प्रैक्टिकल फर्स्ट टर्म में कंडक्ट होंगे और फिफ्टीन के सेकेंड टर्म में, यानी कि जिस तरह से सिलेबस और थ्योरी 50% में डिवाइड हुई है, हाफ आना है सिलेबस, उसी तरह से प्रैक्टिकल भी हाफ वेटेज में डिवाइड हो जाएंगे और इनके जो मार्क्स हैं वो बाद में टोटल हो जाएंगे और इन्हें भी लिंक पर अपलोड कर दिया जाएगा by the last date of conduct of term one exam. यानी कि जो Datesheet आएगी, जिस दिन लास्ट एग्ज़ाम होगा टर्म वन का, उस लास्ट डेट तक का टाइम दिया जाएगा प्रैक्टिकल, इंटरनल असेसमेंट और प्रोजेक्ट के मार्क्स को अपलोड करने का, only for first term. I think ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि वेटेज को किस तरह से डिवाइड किया गया है 50% में, और यही चीज़ थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल, इंटरनल असेसमेंट और प्रोजेक्ट में भी लागू होती है। स्कूल्स को इन फुल स्कीम्स के बारे में अलग से भी डिटेल में सेपरेटली कम्युनिकेट कर दिया जाएगा। सो I think ये चीज़ें आपको अब क्लियर हो गई होंगी। एंड now बहुत कम टाइम रह गया है, लेस देन अ मंथ, क्योंकि नेक्स्ट मंथ फिफ्टींथ ऑफ नवंबर से टेंटेटिव है कि बोर्ड के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे और festival time is already going on. तो आप अपनी स्टडीज़ को, अपने रिवीजन्स को थोड़ा हार्ड बनाइए, अच्छे से पढ़िए और M C Qs based, objective type based ही क्वेश्चंस की तैयारी करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ इसी तरह की जानकारी के साथ। Till then, bye bye, good luck.